हेलो फ्रेंड्स आपको बता है नुव येर बहुत जल्दी आने माला है तो नए साल के स्वागत की तियारी तो करनी है तो चलिए तियारी स्टार्ट करते हैं तो मेरे पास यह बहुत छोटी सी प्लेस है मैं इसी में आपको डेकरेशन करके दिखाऊंगी बहुत ज़्यदा डिफिकल्ड डेकरेशन नहीं करें बहुत एजी डेकरेशन करने हैं इसको आप लास्ट मेर पर भी कर सकते हैं और इसको ना कि आप के वल नुव येर पे इसको किसी भी ऑकेजन पर इस तरीकी का डेकरेशन कर सकते हैं जो बहुत ही यूश्फुल है तो देखिए मेरे पास यह इस तरीकी का नेट है अगर आपको नेट नहीं तो आप साड़ी करें किसी बीची इसका यूज कर सकते हैं जो थोड़ा नेट वाली फैब्रीक में हो वह इसके उपर मेरे पास कुछ काइड़ बॉक्स थे जो काफी हाड है तो दो बॉक्स है मैं इससे सीटिंग कर रही हूं आप किसी बीचीज से कर सकते हैं तो आप गद्दा बगएर डालके भी इस तरीके से कर सकते फिर मैं इसको पहले एक फैब्रिक से कबर कर दिया है उसके इसके उपर बैट सीट लगा रही हूं तो मैं ब्लू कलर की बैट सीट का यूज कर रही हूं आप डेकोरेशन करते हमें हमेशा ध्यान रखेंगे थीम को अपने कवर कॉमिशन को ध्यान में जरूर रखना है उसका फैब्रिक को साइडों से इस तरीके से इसमें टक कर अब चले कुछ डियाएवे बनाते हैं तो सबसे पहले हैपी नियर का बैनर बनाते हैं तो कुछ इस तरीके से हम कर लेंगे सो वेलकम एक तो आवर चैनल एवरिटिंग इस हीर वित मंजला मैं मैं मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब क कर लेजिगा जिस से आपको आने वाले चैनल की वीडियो इसकी नोटिफीकेसर मिल सकाई मैं इसी तरीके की वीडियो अपके रिए करती रहती हूं तो यह जो हैपी नियर मैंने बनाया है इसमें क्लिए हैं बनारे मैं सेम प्रका ही बना रहे हूं जो ड्राइफू करके इसको कट कर लेना है अगर आप मेंसे किसी को वीडियो फास्ट लगे यहां पे तो आप इसको जाके चेक आउट कर सकते हैं इसका लिंक डिस्कुम प्रवाइड कर वाद होंगी तो इस तरीके से में नीचे हैंगिला है उसको याद देखिए इसमें इस तरीके से सरकल फिर मैं थोड़ा सा यह कलर फुल बॉल्स लाइट है इसको आगे कनपाई पर लगा दोंगी फिर कुछ मैंने बलून से गोल्डन और ब्लू में ले लिए हैं इसको इस तरीके से करके आमें फ्लावर बना देने हैं बना देने हैं उसके उपर रहे हिस्स्य को हाइट करने के पिल लगाय थना हांके लिए उसी में लिए हुसको लगा देगे उसके को लाके हम नीचे बस अपने इसमें उसमें ईसमें हुआ से ऑप तो क्या כे यह बमने ब्लू क्सन करने के साथा जो मेरी एक डियुआ शेर कि यह साब यह वीडियो है चैनल पर आपको मिल जाएगी इसको मैं यहां पर लगा रही जो मेरे थीम के साथ बहुत इच्छ जा रहा है फिर नीचे में एक और मैट बिछाओंगी इस तरीके से रही हो सामने फिर साइड में मैंने एक वाइट करका स्टूल किया उस पर आटिफिसल पार्म ट्री लगा द तो यह बहुत सुंदर जार था थीम के साथ मैज भी और तो मैंने यहां पर लगाया है कुशी में आटिफिसल फ्लार्स का यूज कर रही हूं साइडों में इसको डेकोरेट करने के लिए तो इस तरीके से लगा देंगे आप इसकी जगह पर रियल रोज पैटल्स भी नीचे में यहां पर एक नाइट लैंप रख रही हूं इसके नीचे रखने का परपज है कि इसमें लाइट आएंगी येलो के साथ तो बहुत अच्छी लगती है उपर में एक पेस्मेट रखे मैंने थाली डेकोरेशन मैंने किया था दिवाली में आप देख सकते हैं तो व अब कुछते में थ्रोड़ा साथ करना दो यहां पर देखिये मैं यहँ बैट्र और डेकोरेट केंडल्स इसको मैं तरीकर दूंगी देख दोелей जॉंगी साइड हें डाल से मैंने सेम लगाया है इस साइट से कर और इस साइट से भी किया तो काफी अच्छा लुक लेकर आ रहा है और यह आज कल तो बहुत ही वायरल है सब के पास मिली जाएगा उसके अदमा यहां पर एक बॉस का यूज कर रही हूं और इसमें एक सिर्वर करके बॉस वाली लड़िय सेट geschATION में पर रही हूँ इसके ऊपर में यहां पर एक और लगाया हु तो हमने अपना बहुत ईजी पर LARS पर Ge INFORMAD लिए जो सारी कि साथ is करना है आपने घर के सिधर रखे बहुत ही अच्छा सा रखे सकते हैं इंवरेस्टी बिरडे किसी बशीसब पर देट नैट विगारा हो आपको छोजी से कहना लाइट और वाउम डाइट डोनों का यूज़ सीज़ से लाइट रही है और नेट का यूज़ाने का रीजन यही है कि इसे लाइट बहुत अच्छे से खिल के आती है और उसमें वनी प्लांट के लड़ीयां लगा दिया है वहने बहुत ही खुब त्लग लगा रहा है तो आपको हलके कपड़े का यूज करना है तो कुछ इस तरीके का मैंने डेकुरेसिंग कर लिए आप मुझे कमेंट कि आपको यह डेकुरेसिन आइडिया कैसा लग रहा है अगर आपको वीडियो पसंद आ रही तो प्लीज आपको सब्सक्राइब कर लेजिए गा और जितने मैंने अपने ब्लेडरूम में ही किया है तो बहुत ही छोटा आप देख रहे हैं कितने प्लेस में अच्규 यह हो गया है इस तरीके से कुछ कर सकते हैं बहुत ही प्यारा लगा रहा है आप वीडियो को लास कि और आत्म एक्स दयते हैं बाइ-जिश क्या थैंक यू झाल